सभी किसान भाइयों का और डेयरी फार्मर्स का एक बार फिर स्वागत है हमारे YouTube channel MANN FARMS पे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम एस का एक और इम्पोर्टेड बुल लाए हैं। काफ़ी फेमस बुल है, जो नए बुल्स आए हैं उनमें चालीस चार सौ बत्तीस, जिसका नाम मिडनाइट भी है। और ये बुल भी जीनोमिक बुल है अब और इम्पोर्टेड जर्मनी का बुल है, सुपीरियर एनिमल जेनेटिक्स का। और काफ़ी फ्रेंड्स हमसे ये भी पूछ रहे थे कि जो दोनों बुल हैं, चालीस चार सौ बत्तीस मिडनाइट और चालीस चार सौ तैंतीस जो थेनोस था जिसकी हमने लास्ट वीडियो बनाई थी, उन दोनों बुल में बेटर कौन है और क्या उन बुल का कंपैरिजन है, कौन सा बुल यूज़ करना चाहिए। तो उस बुल की तो हमने आपको सारी डिटेल लास्ट वीडियो में दे दी थी और चालीस चार सौ बत्तीस की सारी डिटेल्स आज हम इस वीडियो में दे देंगे, जिससे आप अपने फार्म के हिसाब से अपने आप आइडिया लगा सको कि कौन सा बुल हमें यूज़ करना है, कि आपके फार्म पे क्या ज़्यादा प्रॉब्लम है, मिल्क की प्रॉब्लम है, फीट एंड लेग्स की है, अडर की प्रॉब्लम है। तो जिसका भी स्कोर जिस डिपार्टमेंट में बेटर होगा आप दोनों कंपेयर करके देख सकते हो। उसी तरह का बुल जो है आप अपने फार्म पे अगर यूज़ करोगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस बुल की कंप्लीट डिटेल्स देखते हैं। सबसे पहले तो इस बुल का नाम है मिडनाइट एच एफ चालीस चार सौ बत्तीस, डेट ऑफ बर्थ है ये 2020 का। तो आप देखोगे काफ़ी जो मैटरनल साइड की ब्लड लाइन है, माँ के साइड की ब्लड लाइन है, वो इन दोनों बुल्स की कॉमन है। आपकी चालीस चार सौ तैंतीस की और चालीस चार सौ बत्तीस की सेम डैम नेम है M B seven nine seven, क्योंकि ये एक ही माँ से ई टी करके जो बुल निकाले गए हैं एम्ब्रॉय ट्रांसफ़र वाली टेक्नोलॉजी से। और ऐसे ही इसका जो मैटरनल ग्रैंड सायर है, नाना है गेट डांसर, तो ये आपको सेम मिलेगा। सायर जो इसका फादर है वो क्राउन मैक्स है और पैटर्नल ग्रैंड सायर जो दादा है वो है silver ridge V I max, और पैटर्नल ग्रैंड डैम जो इसकी दादी है वो है होल्स्टीन क्राउन पार्टी टू, और मैटरनल ग्रैंड डैम आप देख सकते हो ये है इसकी नानी ऑक्टेविया। तो ये जो है इसकी कंप्लीट ब्लड लाइन है। तो माँ वाली ब्लड लाइन जो है, माँ और नाना नानी, ये इसका टोटल सेम है दोनों बुल्स का, चालीस चार सौ बत्तीस भी और चालीस चार सौ तैंतीस भी। और ये आपको अभी सामने जो लैक्टेशन यील्ड आएगी उसमें भी दिखेगा, जो माँ का रिकॉर्ड है ये भी दोनों का सेम ही रहेगा, उन्नीस हज़ार पाँच सौ अड़तालीस किलो। और जो फैट है वो है three point nine six percent fat. इतने मिल्क के हिसाब से जो फैट है काफ़ी अच्छा है, लगभग चार परसेंट है। और जो फादर साइड की ब्लड लाइन है वो दोनों बुल्स की अलग-अलग है। इसके बाद आइए सबसे ज़रूरी जो चीज़ें हैं, इसका जो इंडेक्स है वो देख लेते हैं। शुरू में क्योंकि ये जर्मनी इंपोर्टेड बुल है तो पहले जर्मन इंडेक्स दिया हुआ है। जर्मन इंडेक्स में टोटल मेरिट है 156, मिल्क इम्प्रूवमेंट बहुत अच्छा कर रहा है 152, उससे ज़्यादा मिल्क इम्प्रूवमेंट कर रहा है ये। रिप्रोडक्शन 112, और आप देख सकते हो यहाँ पे genomic estimated breeding value G E B V के हिसाब से देखें तो जो मिल्क इम्प्रूवमेंट ये कर रहा है वो है प्लस 1909, तो मिल्क इम्प्रूवमेंट में ज़्यादा अच्छा है। और जैसा कि मैंने जो स्टार्टिंग में भी इसका जो मेन जो कवर फोटो है उसके ऊपर भी लिखा हुआ है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीट एंड लेग्स वाला बुल है, वो आपको यहाँ से क्लियर भी दिख जाएगा कि फीट एंड लेग्स का जो स्कोर है वो बहुत ज़्यादा है, प्लस 112। तो अगर किसी के फार्म पे जो गाय हैं उनका फीट एंड लेग्स कमज़ोर है, उनको चलने में दिक्कत आती है, लेमनेस की परेशानी है, कमज़ोर फीट एंड लेग्स के पशु हैं अगर आपके पास, और आपको मिल्क भी इम्प्रूव करना है और गाय पैरों से भी मजबूत बने, तो आप डेफिनेटली चालीस चार सौ बत्तीस ही यूज़ कीजिए, MIDNIGHT BULL यूज़ कीजिए। इसके बाद इसका जो टोटल परफॉर्मेंस इंडेक्स है, टीपीआई है, वो है 2680। ये चीज़ मैंने आपको बताई है, ये सभी इंडेक्स को मिला के बनती है, इसमें सबका स्कोर जुड़ता है, अडर का भी, हेल्थ का भी, मिल्क का भी, फर्टिलिटी का भी, सारे स्कोर इसमें जुड़ते हैं। उसके बाद ये एक टोटल स्कोर बनता है। ये स्कोर जितना ज़्यादा होता है उतना ही बुल जो है आपका अच्छा होता है। डॉटर प्रेगनेंसी रेट डीपीआर इसकी माइनस में है, तो अगर फर्टिलिटी दोनों की कंपेयर करेंगे तो जो फर्टिलिटी है उसकी प्लस में थी चालीस चार सौ तैंतीस की, तो फर्टाइल बुल चालीस चार सौ तैंतीस ज़्यादा है। सायर काल्विंग ईज का जो स्कोर है इसका ज़्यादा है 2.20, लेकिन इसमें जितना कम होगा उतना अच्छा होता है, उतना ही बच्चे को जन्म देने में आसान होता है। तो सायर काल्विंग ईज भी चालीस चार सौ तैंतीस का अच्छा है। इसके अलावा सोमैटिक सेल स्कोर 2.2, ये जितना कम होगा उतना ही अच्छा होता है। तो इसके जो आपका सोमैटिक सेल स्कोर होता है ये मैस्टाइटिस का इंडिकेटर होता है। तो जिस बुल का जितना कम होगा उतना ही मैस्टाइटिस इसकी हिफर्स को होने का चांस कम होगा। इसका 2.2 है और जो प्रोडक्टिव लाइफ है वो 3 है। ये जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा, उतने लंबे टाइम तक इस बुल की जो हिफर्स हैं वो ज़्यादा लंबे टाइम तक दूध देंगी, हर्ड के अंदर प्रोडक्टिव बनी रहेंगी। यह बिल्कुल आपको सिंपल भाषा में समझा रहे हैं आपको ताकि अच्छे से एक्सप्लेन हो सके। इसके अलावा स्टेचर देख सकते हो आप, स्टेचर और स्ट्रेंथ ये सब भी चालीस चार सौ तैंतीस के ही अच्छे हैं। इसका जो स्टेचर है ये भी प्लस में है, तो अच्छे कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर के पशु आएँगे, लेकिन चालीस चार सौ तैंतीस में थोड़ी सी हाइट और विड्थ ज़्यादा आ सकती है इस बुल के कंपैरिजन में। लेकिन ज़्यादा कई बार जो हाइट हो जाती है, विड्थ हो जाती है, वो आपको नुकसान भी दे सकती है। अगर आपके पास फार्म पे कई बार प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं है, बिल्कुल खुल के चारा नहीं है, तो बड़े एनिमल का कई बार आप बी सी एस मेंटेन नहीं हो पाता है, जिससे उसमें और बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। इसके अलावा आप अडर स्कोर भी देखोगे तो अडर स्कोर तो जितने भी इंपोर्टेड बुल्स होते हैं उनका अच्छा ही होता है।
वो जर्नली आपकी जो इंडिया में जर्नली जो क्रॉस ब्रीड गायें रहती हैं, उसके बाद जब हम ब्रीडिंग स्टार्ट करते हैं फार्मों पे तो उनका तो जो अडर है उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर देते हैं ये जितने भी बाहर के इम्पोर्टेड बुल्स हैं। और ये इनके स्कोर पे दिख भी रहा है। जो अडर स्कोर जैसे फ्रंट अडर अटैचमेंट है plus point five five, rear udder height है plus point one seven nine और रियर अडर की विड्थ है प्लस वन पॉइंट टू। तो अडर का जो फ्रंट अडर है, आगे का अडर है, वो भी अच्छे से अटैच होगा, अडर ऊपर से चौड़ा बनेगा, उसकी हाइट आएगी, ज़्यादा नीचे लटकेगा नहीं, ऊपर से स्टार्ट होगा और पूरी विड्थ बनेगी, चौड़ा बनेगा। उसके अलावा जो टीट लेंथ है वो भी शॉर्ट है। शॉर्ट टीट लेंथ आपको मदद करती है अच्छे से मिल्किंग मशीन में फिट होने में। जो अगर टीट लेंथ शॉर्ट रहती है तो मिल्किंग मशीन बहुत अच्छा है। हाँ, हाथ से उनकी जो मिल्किंग करना है उसमें परेशानी हो जाती है, लेकिन जैसे जैसे आप अच्छे ब्रीड का फार्म बनाओगे, आपके पास मिल्क प्रोडक्शन इंक्रीज़ होगा, तो वैसे भी आपको मिल्किंग मशीन्स का सहारा लेना पड़ेगा, नहीं तो आपका टाइम और जो लेबर है वो वैसे भी बहुत ज़्यादा लगेगी। मिल्किंग मशीन से क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाती है। तो इन दोनों वीडियोस में, जो लास्ट वीडियो बनाई थी और जो ये वीडियो बनाई है, हमने इसमें आपको कंप्लीट डाटा दिखाया है, चालीस चार सौ बत्तीस का भी, चालीस चार सौ तैंतीस का भी। तो अब आप अपने फार्म की कंडीशन के हिसाब से अपने आप चूज़ कर सकते हो कि कौन सा आपके फार्म के लिए बिल्कुल बेस्ट रहेगा। सभी फ्रेंड्स का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।